तो फाइनली गाइज हमारे Indian bike driving 3D game का न्यू अपडेट आ चुका है। चलो जल्दी से मैं इसको अपडेट कर लेता हूं और यहां पर मैंने न्यू जीप को ले लिया है। तो आप लोग भी अपने गेम के अंदर न्यू जीप को कैसे स्पॉन करा सकते हो, चलो मैं आपको बता देता हूं। एंड गाइज प्लगइन ऐप में जो न्यू मोड आया है उसको आप लोग कैसे यूज कर सकते हो उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। तो गाइज सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इन फाइल को कैसे यूज कर सकते हो। तो सिंपल से आपको जो ये फाइल दिख रही है इनको कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद अपना इंटरनेट ऑन कर लेना। फिर उसके बाद अपने गेम को ओपन करके इंटरनेट ऑप्शन पर जाकर वहां पर पेस्ट पर क्लिक कर देना। फिर उसके बाद आपको प्लीज वेट देखने को मिल जाएगा, फिर टाइम देखने को मिल जाएगा, फिर आपकी जो फाइल है वो लोड हो जाएगी। लेकिन आपको थोड़ी देर वेट करना है। यहाँ पर मेरे पास थोड़ा ही समय बचा है, इसके बाद मेरी जो ये फाइल है वो लोड हो जाएगी। फाइल लोड होने के बाद अपने गेम को फिर से रिस्टार्ट कर देना। तो जैसे ही आप लोग अपने गेम को रिस्टार्ट करोगे या ओपन करोगे तो आपका कैरेक्टर वहीं पर पहुंच जाएगा जो भी आपने मोड में सिलेक्ट करा होगा उसकी लोकेशन पर आपका कैरेक्टर पहुंच जाएगा। चलो गाइस अब मैं इसे चैलेंज ट्रैक को जेट पैक की मदद से दिखा देता हूं। एंड गाइज और ये काफ़ी ज़्यादा मस्त है और इसको जो क्रेडिट है वो जाता है यूजी गेमर को। आपको बता दें कि मोड फाइल में यूजी गेमर का नाम देखने को मिल जाएगा। तो गाइज ये यहाँ से स्टार्ट है और इसका एंड काफ़ी दूर है, कहाँ पर देखने को मिलता है। तो भाई लोग ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है और इसी तरह गाइज आप लोग सारे चैलेंज को ऐड कर सकते हो जो जो हमारे गेम में ऐड हुए हैं। और इसी तरह आप लोगों को एक और चैलेंज ट्रैक देखने को मिलेगा जिसे हमारे गेम के डेवलपर ने ऐड किया है। चलो अब मैं आपको नेक्स्ट को ऐड करके दिखा देता हूँ। तो भाई लोग ये चैलेंज इतना ज़्यादा हार्ड है कि आप अपनी ऊपर की तरफ ले जाओगे तभी ये चैलेंज कंप्लीट कर पाओगे। तो अभी देखो मैं प्लगइन ऐप में जो आरजीएस देखने को मिलेगा उस पर क्लिक कर देना है। एंड गाइज याद रखना मोड स्लॉट नंबर टू को सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद ही दूसरी फाइल को लोड कर पाओगे। फिर अपने इंटरनेट ऑप्शन के अंदर आना है, यहाँ पर दोबारा से पेस्ट कर देना है। आपको पाँच मिनट तक वेट करना है। एंड गाइज आपको ये याद रखना है कि जो पाँच मिनट का टाइमिंग है ये पूरा कंप्लीट होना चाहिए। अगर आप बीच में ही कट कर देते हो तो आप सब गेम में जैसे दोबारा से प्ले करोगे तो आपको चैलेंज उसी लोकेशन में पहुंच जाएगा। तो यहाँ पर मैं आरजीएस के अंदर आ गया हूँ जहाँ पर तुम्हें न्यू सिटी देखने को मिलेगी। लेकिन एक सेकेंड, यहाँ पर तुम्हें ना एक भी बिल्डिंग देखने को नहीं मिलेगी। एंड गाइज इस सिटी को आप जेट पैक से देखोगे तो कुछ इस प्रकार से व्यू देखने को मिल जाएगा। तो गाइज आप सब गेम में सभी फाइल को लोड कर सकते हो। पहले क्या था, आप सब प्लगइन ऐप का यूज नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब आप यूज कर सकते हो। और अगर आपने अभी तक गेम को अपडेट नहीं किया तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से उसको अपडेट कर सकते हो।
एंड गाइस जैसे गेम में eight one seven three dial करोगे तो ऑटो रिक्शा स्पॉन हो जाएगा और जैसे ही five five nine nine dial करोगे तो बस स्पॉन हो जाएगी। एंड गाइस आप सब कमेंट में बताओ कि पहले स्पाइडर का चीट कोड नंबर क्या था। एंड गाइस इसके बाद अपने गेम में एक हज़ार डायल करोगे तो फार्चूनर कार स्पॉन हो जाएगी और फिर आठ सौ डायल करोगे तो बुगाटी चिरोन कार स्पॉन हो जाएगी और सात सौ डायल करोगे तो लैम्बोर्गिनी कार स्पॉन हो जाएगी। इसके बाद सौ डायल करोगे तो पुलिस कार स्पॉन हो जाएगी। एंड गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।